नमस्कार दोस्तों, यूपी के शहर कानपुर से दिल्ली एनसीआर तक का सफ़र बहुत जल्दी आसान होने वाला है। हम बात कर रहे हैं तीन सौ अस्सी किलोमीटर लंबे कानपुर नोएडा एक्सप्रेसवे की, जिससे आपका जो पहले आठ घंटे का सफ़र लगता था वो महज पाँच घंटे में पूरा हो जाएगा। तो आइए जानते हैं इस green field high speed expressway के बारे में और यह किन किन ज़िलों से होकर गुजरेगा और वर्तमान में इस पर अभी क्या काम चल रहा है, कब तक यह बनकर कंप्लीट हो जाएगा, यह सारी जानकारी आपको हम इस वीडियो में बताने का प्रयास करेंगे। तो आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के तीन बड़े औद्योगिक शहर नोएडा, गाजियाबाद और कानपुर के बीच सीधा संपर्क स्थापित करने के लिए लगभग तीन सौ अस्सी किलोमीटर का लंबा ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे का डी पी आर बनाने का काम जो है एक बार फिर से तेज़ी पकड़ लिया है। जानकारी के मुताबिक एन एच ए आई ने इस महत्वाकांक्षी योजना के प्रोजेक्ट की डी पी आर बनाने के लिए नौ कंपनियों को आमंत्रित किया है। इनमें से जिसकी भी बोली सबसे कम होगी उसे इसका काम सौंप दिया जाएगा और उसके बाद डी पी आर बनाने के बाद आपका आगे का जो प्रोसेस है, फिर लैंड एक्विजिशन, ये सब काम स्टार्ट होगा। तो देखिए, जैसे जो भी एक्सप्रेसवे बन रहा है उसमें लगभग मेरे ख्याल से नब्बे प्रतिशत भूमि जब अधिग्रहित हो जाती है तो काम आपका स्टार्ट हो जाता है। तो इस एक्सप्रेसवे पर लगभग देखिए तो आपका पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान लगाया गया है। और यह एक्सप्रेसवे उत्तर प्रदेश के नौ जिलों आपका गाजियाबाद, हापुड़, बुलंदशहर, अलीगढ़, कासगंज, फर्रुखाबाद, कन्नौज, उन्नाव और कानपुर को आपस में जोड़ेगा। इस एक्सप्रेसवे के बन जाने से आपका देखिए तो दिल्ली एन सी आर से उत्तर प्रदेश के कई शहरों की जो है पहुंच आसान हो जाएगी। और आपका देखिए तो दिल्ली और गाज़ियाबाद से कानपुर शहर की जो दूरी है वो भी कम हो जाएगी। अभी आपका सड़क मार्ग से कानपुर पहुंचने में लगभग आठ घंटे का समय लगता है और जो यह एक्सप्रेसवे बन जाएगा तो फिर यह समय घटकर पाँच घंटे ही रह जाएगा। शुरुआत में एक्सप्रेसवे आपका चार लेन का बनाया जाएगा, लेकिन जो ज़मीन अधिग्रहण इस तरह से किया जाए कि बाद में इसको सिक्स लेन तक बढ़ाया जा सके। जैसे फ्यूचर में अगर नीड पड़े तो इसको सिक्स लेन का भी किया जा सकेगा। इस एक्सप्रेसवे के उत्तरी छोर एन एच नाइन यानी गाजियाबाद हापुड़ हाईवे से जुड़ा होगा, जबकि जो दक्षिणी छोर है लगभग तिरसठ किलोमीटर लंबे कानपुर लखनऊ एक्सप्रेसवे के साथ जुड़ा होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको पता है कि कानपुर और लखनऊ के बीच भी एक एक्सप्रेसवे बन रहा है, उसका काम तो काफ़ी तेज़ गति से भी चल रहा है, तो ये एक्सप्रेसवे उससे भी जाकर जुड़ेगा। और इसके अलावा आपका जो वर्तमान में मेरठ एक्सप्रेसवे है उससे भी यह ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे जुड़ेगा और जिससे आपका हापुड़ भी इससे कानपुर से जुड़ जाएगा एकदम। और इसके अलावा आपका परियोजना में इसे जो जेवर एयरपोर्ट है नोएडा में, उसको भी जोड़ने का प्लान किया जा रहा है। और फिर आपका ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे से भी इसको जोड़ा जाएगा। तो एक तरह से देखिए तो काफ़ी कनेक्टिंग रोड होगा यह और काफ़ी महत्वपूर्ण परियोजना है। इसके साथ ही साथ इस हाई स्पीड सड़क मार्ग के किनारे आपका औद्योगिक गलियारे भी बसाए जाएंगे, जिससे स्थानीय लोगों को रोजगार के अवसर प्राप्त हो सके। और जैसे अगर बिजनेस लगेगा तो आपका पता ही है कि जो स्थानीय गांव के जो लोग हैं वहां पर भी विकास के रास्ते खुलेंगे। और जैसे मैंने आपको अभी बताया, अभी वर्तमान में इसका डी पी आर के लिए काम चलेगा और अभी तो इसका जो डेडलाइन है दो हज़ार छब्बीस तक रखा गया है, लेकिन जब प्रोजेक्ट स्टार्ट होगा उसके बाद ही देखिए तो कंफर्म कहा जा सकेगा कि कब तक यह बनकर तैयार हो जाएगा। लेकिन ये डेफिनेटली आपका देखिए तो उत्तर प्रदेश की जो महत्वाकांक्षी परियोजनाएं हैं उनमें से एक है और इस पर काम बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो अब यहीं समाप्त करेंगे। अगर आपको वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई हो तो इसको शेयर कीजिए और चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए हर हर महादेव।